नमस्कार सनातन धर्म यात्रा में आपका स्वागत हैं परमपुजे भाई संतो सागर्जी महराज राष्ट के गिवासंत का संकल्प पूरे राजस्तान के 33 जीलों में सनातन धर्म यात्रा के माध्यम से वेदिक क्ये विविन स्कूलों में जाकर बचों को संसकारित करना हमारे वेद पूरान और गीता के बारे में बचों को जानकारी देना और उनको संसकारित करके सद मार्क परदान करना साथ में नित्य श्रीमत भागवत कथा ग्यानियगे का प्रतार प्रसार और रात्री में राष्टवादी बजनों की प्रस्थूतियां आज हम विविन विद्यालेओं में जो भागवत गीता की पुस्तकों का वित्रण हैं उस कड़ी में आये हैं टाइनी टोईज स्कूल स्री गंगा नगर में जांपार सेंख्णों बच्चों को महरासरे अपने अमरित बच्चनों से लाबानमीत करके स्रीमत भागवत गीता की स्री गंगा नगर के ताइनी टोईज स्कूल से आज के खरेक्टरम का वलोकन करते हैं सानातन धात भर्माव लंबी भाईभयान एवं हरी भक्त संतोर सागर जी हैं और संतोर सागर जी के लिए मैं कुछ बताओं उससे पहले कुछ चीज़ें आप से मैं कहना चाहूंगी आज के युग में हम सभी लोग गीता रामायन खास तौर पर युगा की भी भूलती चलिजा रहे हैं जब हमें अपनी संस्कृती को जानना चाहिए हमें अपनी संस्कृती का पूरी तरह से परिचय रखना चाहिए क्योंकि अगर हम अपनी संस्कृती से दूर होते चलिजाएंगे तो हम न समाज सुद्रण कर पाएंगे ना ही देश सुद्रण कर पाएंगे क्योंकि संस्कारों की जो नीव मिलती है वो परिवार से मिलती है, परिवार से हमें तभी ये नीव आगे मस्बूत हो पाती है, हमारी जब हम हमारी संस्कृती से जोड़े नहीं, आप सब ही नहीं श्रीमद भगवत इता का नाम सुना हुआ है, जैसे ही हम दीता का नाम सुनते हैं तो हमें लगता है कि संस्क्रित में बहुत सारे श्लोग हैं उन श्लोग को पढ़ना, सुनना, समझना हम लोगों के बस की बात नहीं है लेकिन आप लोगों के जानकारी के लिए ये बहुत जरूरी है कि आज श्रीमत भगवत गीता ना केवल हमारे नेश में बलकि विदेशों में बहुत बहुत जादा मानने का पार कि और श्रीमत भगवत गीता के जो उगदेश आजसे नजाने कितने वर्शों पूर श्री कर्षन ने अर्जुन को दिए थे वो देश आज के समय में पूरी तरह से प्रासंगे भी खैरते हैं पर क्योंकि हमने पढ़े रही हैं, हमने जाने नहीं हैं तो यही हमारे सबसे बड़ी कमजोरी रह जाती है कि हम अपनी चीजों को जान नहीं पाते हैं इसी का एक बहुत बड़ा पीड़ा उठाया है संतोर सागर जी ने कि आज की यूवापीडी को सबसे ज़्यादा जरूरी श्रीमत भर्वतीता की जानकारी होनी चाहिए वो देने का पीड़ा उन्होंने उठाया आप लोगों के लिए सरल भाष्णा में उसका महद उसकी जानकारी संतोर सागर जी यहां आपको देंगे संतोर सागर जी की अपनी एक प्रस्ट है का सेवा संस्थान चरिड़िवल प्रस्ट और ये श्री डूंगरगर बीकानेर से हैं इनका एक बहुत बड़ा एक अभियान चल रहा है जिसमें वो युवाओं को इस ओर प्रेजिव कर सकें और एक बहुत बड़ा सा ओम का सेवा से डुड़वाना चाहते हैं युवाओं को तो यू आओ, आज के लिए आप लोगों को जो गीता का घ्यान मिले, उसे अपने जीवत में उतारना जरूर, बहुत जरूरी है, आज का ये हमारा सेमिनार स्रीवत भवत इताजी की जैर, मासाता, मासास्वती के मंदिर में आकर, आप सब बच्चों से मिलकर बहुत अच्छा लगाएं, आपके सामने जोर्ती पे विभूती बेटी हैं, जिनके तर्शन करके आपको बहुत सुख़त अनुशी हो रही होगी, आप ए परंपुजे संतो सागर्दी महराद, राजस्तान में भीकाले जिले में श्री यूंगर्गेट में आपका जन हुआ है, एक जिवा संत, मात्रे 35 वरस की उमर में आपने एक संतल किया है, सनातन धर्म यात्रा का, बड़े-बड़े पदों पर पहुंचे लोग आपत्या ही कर रहे हैं, इसके प पताने के लिए परंपुझे संतो सागर्दी माराद, पूरे राजस्तान की यात्रा पर निकले हैं, देश का भुविष्य, देश का आधार बच्चे और युवा हैं, विश्वक का सुच्छे अधिक युवावाला देश भारत हैं, जहांपर साट प्रतिस्टे जना अपने समाद के पर्टी, अपने रास्ट्री के पर्टी, इसका अगर बच्चे को नहीं होगा, तो भटक जाएगा, और सब कुछ प्राप्त करने के बाद भी वो असांत रहेगा, वो जीवत के लक्षे को प्राप्त नहीं तरपाएगा, इस उद्रसे से 22 संतो सागर्दी मा पराद ने सनातन धर्वियाता शुरू की है, और इस त्याता के दूसरे पड़ाव में, प्रतम पड़ाव में आप मिका ने, जापर उनने लगबग चार अजार सेधिक बच्चों से मुलागात की, उनको ने अमरित बच्चनों से लाभामित किया, उनको हमारे सनातन धर्व उनका जीवन हो, और संस्कालित हो, और उनके धिमाग में, उनके मन मस्कत में आंती हो, ताकि वो अपने सुन्दर जीवन को और अधिक सुजड़ बनाकर रष्ट के दिर्मान में अपना योगदान अदा कर सके, ये एक छोठा सा लूपरीचे हुआ इस निक है, क्योंकि आध्रवी सिक्षकों को लमन करता हुँ और पड़ाद कुझे भाईस्री संदो सागर्दी महाराच के वाउन स्दी चलों में नमन करते वे आध्रे अग्रे करता हुँ विनिती करता हुँ ये मारे राष्ट के बहुई से नन्य मनिवर्चों को अपने अमरित प्रच्छों से लवानिते हुजे भाईस्री संदो सागर्दी महाराच करता हुआ करता है हादर गिये, माता जी, टोबेश कांपना उज्या, आमारी प्रिए बेर टोजिशन दो, और सभी रेक्टर्स श्कुल के अध्यापक मेनेजमेंट ग्रूप, और इश्वर्टू ये भर्वायक का सुरूप, सभी नंदे को ते बलचे, आप सभी को मेरा प्रहाँ, पेले को मैं आप सबसे छवा प्रम्थी हूँ, कि मेरी मुझे से आपको इंतरजार करना पुड़ा, अभी बता रहते हैं, कि साड़े ग्यारा मुझे आपको बिजा दिया गए, तो मेरी मेरी सोली, मैं फोड़ा संदेश हो गया, अभी विडियागेस में काली करता, तो महां प थोड़ा सा अप्चारिक का में समय दे गया, तो सनातम धर्व यात्रा, एक साल का छोटा सा संकल्ब लेकर में ये यात्रा करना, और मेरा धहय है कि राजस्तान के तेप्तीस जीलों में जाकर मजभी इस्टुगे दोस्वे विडियाद्मियों से जहां तक संबभ हो मिल सकू कि आपको सबसे जया ज़िया ज़ान का लुल सब्सक्ते करें कि मुझे आपको सबसे ज्यादा अच्छा क्या रगता धुराया aika, कशी को घोगना कि खाना पसंद प्रना टूं को और मुझे है कि आपको सबसे जयादा पसंद या यह nुण कि मुझे बच्चे बहुत पसंद रहे हैं यान कि आप बंचों से बहुत जयादा प्रेंगा हूँ तो मैं आप लोगों के बीच में इसलिए बेटना हूँ कि मुझे आप लोगों से बहुत जयादा प्रेंगा है तो आप कुछ बातें मैं आपसे करने के लिए आया हूं पहले तो आप सभी लोग पड़ा सा serious mode से बाहर आजाएं कई बच्चे तो बहुत जाता serious पेठें serious मत पेठो, serious mode से बाहर आजाओ मैं आपका थोड़ी ज़र सर खाने के लिए आया हूं तोब मैं घाट लएजय हां तो कुछ बाते मैं आपसे करना चलना हूं आप लोगों को बता है आदमी सुदर का लगता है अच्य टपडें पेघने से रख कटिंग बनवादिने से आदमी शुदर लगता है आदमी सुन्दर लगता है जो उसके चहरे पर मुस्कुराइट होती है और जिसके चहरे पर मुस्कुराइट होती है वो कितना भी बैक अप करते हैं वो सुन्दर लगे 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 लिए तो जिसके चहरे पर हसी होती है, मुस्कुराइट होती है अच्छा आप खिला वा पूर पसंट आएगी दो बूजाया होगा खिला वा ना तो आप यह दो प्रजाय वर ऐसे क्यो गठ़िया हो कि और भागवान ने मानुव को सबसे सुन्दि किया दिया बता है मुस्कुराय थे say और यह मानूं की लिए स्कूर्णिस पर वोंट से पक्य Bock क्याँ था है कि ऑंछो में वोंट से कुछ कह रहा है जारा है जारा है जा या और गगढा तो कभी हंसता ही भीडी इसलिए एन संसे भाण एक पैसंसे भाण स्री घंजा में मैं अभी तक कम से कम 2000 बच्चों से बिठी चुकर हूं और आप मैं आप लोगों से बिनने के लिए आ रही हूं तो कुछ अच्छी अच्छी बातें आपसे जाननी भी है और आपको बतानी भी है कि हम सब लोग अभी education life में हैं अभिभाई कर रहे है को कुछ भी काम हम कराएं कि उसके पीछे हमारा कुछ नच मोटी होता है कुछ नच करता हिछे होता है तो अपको पढ़ाई कर रहे हैं तो आप तो कोई नच कोई नच कोई नकुड़ायग है या केवल अपने लिए आपको ये गर्व होना चाहिए कि आपका जन्म बार्त में हुआ है आपका चनल भारतिय सन्सकर्टी में हुपा है क्योंकि पूरे विश्व bell को पुछ ने कुछ देने वाला संपंती के गूंपे अपनों इं तस है क्यांग गूप परें विश्व को पुछ ने कुछ देने वाला मात्र एक देसा है वह भारथ पूरु विश्र को ज्ञान उर्जा देने वाला आध्यान कुशक्ति देने वाला एक मत्रदेश है भारत और आपको ये भी बता दूँ कि सबसे ज़्यादा उप्यों की कोई देश है वो भारत है और सबसे ज़्यादा उप्यों की लोग कही हैं तो वो भारती हैं बाध के लोग उपयूगी होते ही होते हैं, सबसे जादा बढ़ी बाध के लोग का है, हमारे दिन जो management है हमारे दिन जो helping nature है और हर एक चीज कर जो उपयूग करना हम लोग जाते हैं वैसा दूसरा कोई देश जानता है, रोभात जो सीखता है मैं तो अक्सर मेरे बच्चों से कहता हूँ कि जब अन्य देशों में एनी सीडी सिखा ही जाती थी तक वारत के अंदर तक्ष शिरा जैसे गुरू को चुलते थे यहाँ पर वेदों का उद्रोश होता थे था तो वेडित घ्र अ सनातन्दरम इतना उपयोगी है इसम के लिए अठपर होता है और हम लोको को जो हएछ चीज का उपयोग करने के जो तरीका है वो सबसे ज़्यादा अधूर थे हैं हम लोगों के जीवन में उप्यों की सब होता है जैसे मैं बात मता हूँ आप जो एक बजार से नहीं टी-शिर्ट लाते हो और उस टी-शिर्ट में जेट हो जाता है आप क्या करते हो हैं? पोचने करते हैं जब आप ईन्योपीयों की बाते हैं जिए लोगी प्योंपीओ की वज़्दे जब टी-शिर्ट में च्छेद हो जाता तो उसको नाई की रिखते हैं और उसको नाइट पेहनेगे और नाइट में भी जब उसका रीजन पूरा हो जाता है तो अभी उसका क्या करते हो पौचा नहीं बनाते हैं, फिर अपने सब ओली के लिए रहते हैं, कि अपने सब बने सब बढ़ा हो, तो पौचा बनाते हैं. तो यानि कि एक चीज का हमने कितना सुंदर उप्यों की किया है, तो ऐसा उप्यों की जीवन हमारा बढ़ा चाली है. आपको पता है इष्ष्वर कीन क्या करता है? में हम कांपनी चुप्स करता है? तो छू कि चे पता है और फैसे सरक पता येवका करता है तो अचया प्माल क्या करते हैं कोई बढ़ा सकते अब टिमरीरे क्माद है? और सुभिया एक ने जाकर भागवान से पूछा कि भागवान इतनी लोग आपसे प्राधमा करते हैं कोई गुजराती में करता है, कोई मरती में करता है, कोई तबील में करता है, कोई इंदी में करता है, कोई मारवडी में करता है, को इंग्लिस में करता है तो क्या आपको सब की बासा समझ में आती हैं? सब की बासा समझ जाते हो आगवान ने कहा कि हाँ मैं सब की बासा समझ जाता हूं कि मैं शुनता नहीं है तो फिर आप सब का बदा कैसे करते हो अगवान ने कहा कि जो भी मेरे पास में आता है जिस धीचार और भावना को लेकर आता है, मेरा सिर्फ एक काम है, वो काम है तथास्तु कहते हैं। क्या काम है? 나ज्ञ है तथास्तु कहते हैं। अब जैसे एक बच्छा भगवान के पास देता झाकर के लिजगा प्रभू, मेरी बुत्ती कमजोर है। तथास्तु कहते हैं अब जैसे एक बच्छा भगवान के पास ले दाकर के लगा प्रभू मेरी बुद्धी बहुत कमजोर है, मैं बहुत कमजोर हूँ मेरे माक्स बहुत कम आते हैं मैं तो बहुत पढ़ने में यह हूँगो हूँ तो भगवान के पास बहुत कमजोर हूँगा और एक दूसरे बच्छा लाए तो भगवान के पास लो जाकट के ततर प्रभू आपकी कर्पा से बूरू जनों की कर्पास में बहुत हुशियारू और अबकी बार में सबसे ज़्यादा नॉम्टर लेकर रूँगा अब की बार में 100-100 नमर लेकर आऊंगा, आपकी किरपा रही तो तो भगवान कहता तथास को जा तो 100 के अंड्रेट ही लेकर रही तो भगवान का काम क्या है आप जैसे विचार, जैसी धारना बना कर, भगवान के पास में जाते हो तो के वहले एक बात कहता है तथास कुछ भगवान का दूसरा काम शुदी, भगवान हर एक व्यत्ती को तीन पेज की डाइगी लेकर देशता है, कितने पेज की? तेन पेज की डाइवी, तीरी पत्ते होते हैं उसके, उस तीर पेज की डाइवी में पहने पेज पर और आकरी पेज पर भगवान गुद लिखता है, पहने पेज पर क्या लिखता है? जन्म, और आकरी पेज पर? जन्म, आपका जन्म कहा होगा, कब होगा, कैसे होगा, कौन द जीवन रूपी पेज उसको जीवन कहते है और उस जीवन रूपी पेज पर लिखने के लिए भगवान ने हमको एक पेंग दिये, एक कलम दिये, जिसका नाम है कर्म तो ये कलम रूपी पेंग से उस पत्य परंग जो चाहे को लिख सकते हैं ये जो आपका भी समय चल रहा है एड्यूपेशन समय है इसको गोर्डें टाइम कहते हैं इने 25 वर्षों का जो महत्म समझ लेता है उसके आगे के पीचे तरवर्ष बहुत ही जादा सुन्दर होते हैं और जिनों ने 25 वर्षों की एमनियत नहीं समझी आगे जो पीचे तरव साल उसके बिल्कुल खराब होते हैं आज की बच्छों को दो चीजे बड़ा खराब कर लेती हैं कौन-कौन सी कोला पहरी चीज तो है भेशन और दूसरी चीज है भेशन भेशन समझते हो नशा तो आ पहने का सो किस्को है यह भुटनों से जो पटी हुई पहने होती है वो किस्को चिलिती है पहने में कहीं कहीं बचन तो ऐसे एक तरव से करवा के आते हैं जैसे नाई आपी पहने करके भूर दे हो तो यह जो फेशन और यह यह आप की सथ्यू है और जो इस चीजों में ब्रांडेट कपड़ए हो ब्रांडे mauvais हो ब्रांडेट सूचो हो हमाने हीडो की जैसी कती करवां ओं यह प्रम जो बच्चा इन कुमें पढ़ जाता है और मानों कि उसके प्रोक्रेस में वैंपर ब्रेक लग गए फिर अंगे तोगस्य नहीं कर depende मैं अक्सर कहता हूं पीड़ो पीड़ मैं और इसको संभाद कि बीकल को इससन अपार लिखेई तो येशार और आपको बता दो आइस्क्रीम जब फिगलती है तो किसी को कोई फाइदा नहीं होता है तो जीवन हमारी आइस्क्रीम की तरह यह फिगलना है और कल फिगल जाए कोई पता नहीं है तो जो समय हमारे पास में आउड़ेबल है उस समय का हमें सदुप्यों करना चाहिए यह इसकुल इंडिस्टी है मैं पर समझे में आई कर दिया है अपनी पर संस्क्रीट पर बोलूँगा तो समझे में आएगा और इंडिस्टी मुझे आती नहीं है अपनी पर आप समझोगे नहीं तो इंडिस्टी में क्या पची हिंडिस्टी हिंडिस्टी हमारी नाश्न पर भासा है आप इंगिस्टी पड़ो चाइनिस पड़ो और रिदी आप ऐसे पड़ी आई-एपी करके इंडिएर बनेगा कोई दोक्तर बन जाएगा कोई बहुत बनेगा जब आप प्लेग भार उपर काम करोगे ना तो आपको हिंडी भासा की बहुत जादा आप शेक्ता पड़ेगी और आप हिंडी भासा को भी बढ़िए उसको भी सीखिए हमारे पहले की भासा क्या थी पर लोगत होगई ना ति दिर दिर आज ऑन Am हिंडी ही वाहिeon के इंगलीस पड़िए तो हिंडी अदी हो हमनी बसा आ राश्णावासा थो खिर आज समय पडूँ अब हम आइस्क्रीम की बात कर लें, तो आपको पता है संस्क्रीट में आइस्क्रीम को क्या कहते हैं? आप to site Sanskrit भलसा में नुझी नहीं होगी। पर Sanskrit भासा अам…ईतनी मदूर भासा है कि Sanskrit में आप किसी को गाली में देते होना तो उसे लगता है कि मेरे ब ही तो कमीटा घचाए आद मैं है। जैसे आप बहुते हमें कि अजी किसी बहुति कि आप कुढ़ीpected को कुछे he s तो बड़ा राजी हो जाएगा. आप किसी को एंडीमो कहा हो कि ओ गदे तो भुजशा हो जाएगा और आप इसी को से स्क्रिप्ट पढ़ो कुषक नन्दन तो बड़ा राजी हो जाएगा. मामों कहें तो मैं कहा रह रहा था कि जीवन जोगता है वो तू आइस्क्रीम के जेसा होता है आइस्क्रीम के जेसा होता है तू आइस्क्रीम के जेसा होता है तू आइस्क्रीम को संस्क्रीम के जेसा होता है तू आइस्क्रीम को संस्क्रीम के जेसा होता है क्रीम हिदी में का होता है क्रीम हिदी में का होता है मैं बसकाता, जूरो आइस्क्रीम को सलस्क्रेट पे कहते हैं दुख्त सरकरा युक्तम हिम गोल कटम क्या कहते हैं? दुख्त सरकरा युक्तम हिम गोल कटम दुख्त सरकरा युक्तम हिम गोल कर बीचिए इसमें दुख्त सरकरा युक्तम हिम गोल कर बीचिए इसमें भी आपको नेम फ्रेयो लेना के आप कैस्क्रीम जिक्राप कहना आप दुख्त सरकरा युक्तम हिम गोल गे तुम और इनना आप कहोगे उतमें में आपके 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 पिखल जाएगी तो हमारा जीवन जो है ना वो आपके जेसा है यह पिखलना यह पिखलना है तो अपने जीवन का वे परसन है कि तो साइत dobrze में पूोंले और सुने भी मुझे अच्छा बढी है जीवन जो जो है को ांच्र में के चाशा कोक्ति कर आपके जूए कर आपके अश्सक्रीम नहीं करना है के मवडती परना मॅवक ही glorना है आईस्क्रीम भीगरती यह और मौवड़्थी भीगरती यह मोममती कैंटल जब बIGHती है ता उचारों लोगों के जीवद में परकांश करके चली जाती है हमारा जीवन ऐस्क्रेम के जैसा होना चाहिए कि मोम बदी के जैसा को 100 लगता है कि आपका अभी कम जीवन है क्यों pics क्योंकि जीवर का सबसे पर ला फूर होता है मेनश अगल अमको यह ख्याम नहीं हो कि हमारे पास में कोई आत्मी आया है, वो अबे कुछ अच्छी बाते बता रहा है, हमें उन बातों को केसे सुनना है, इसका बतन है कि हमारा जीवन अभी अनुशासित नहीं है, तो तायम की पुछोलिती, अनुशासित जीवन, गंभीरता जब सबबें देश्ट नहीं आएगी ताम हुसो अपने लक्षे को प्राप्त नहीं करना हो अहला जीवनए गफोठी होता है हमारे जीवन के लख्षे होता है … उसको में प्राप्त करता है आप न meant जोगा कोई LMB करेंगा, कोई MBA करेंगा, कोई IIT करेंगा आप अपने चीवनकाल में कित्री गिता में पढ़ेगी? हचारों किता में पढ़ेगी और उन हचारों कितामों से केवल आपका बुद्धी बन पढ़ेगा बुद्धी बन देज हो जाएगा बुद्धी में आप वो देज हो जाएगे पर बुद्धी के साथ साथ में एक होता है बुद्धी बन, एक होता है बाचुबन, एक होता है धनका बन, ये तीनों बन आपके तभी काम करेगे जब आपके पास में एक चोथा पन और होगा. कौन सा दनबन गुद्धीमन बाजूबन यह तीन नहीं यह तीनों मल आपके तभी काम करेंगे जब आपके तरह एक चोठा बद रोड़ो थे चोठे बद नहीं असरी बद काम है वाजूबन कौन सा बद आप इतने वी गुद्धीमान है आपके बादों के इतनी थाकत है, आपके पास में कितना दी धन है, पर आप उसका इस्तेमाल नहीं करपाऊगे, आप उसका उप्योग नहीं करपाऊगे, जब तक आपके पास में मनोबल नहीं होगा. आज आप देहते हो, अक्वार में, ने विजल कहा है और यूटूम पर ओबेल में, बड़े अब बड़े हाई ओड़े बादेज है , अबने चाहिए सूना आपने वॉडे निंप पूरी सेसरेखाइप 파ंये थैंस-फ्रॉ've अधिवल था धन बन था और उनके परसमें मनों बन देगा आगवी अपने लक्षे को सुंदर बनाने के लिए अच्छा एक बात इमान तर इसे बताना अपने जीवन को लेकर कोन घंबीर है पर अपने जीवन में बहुत बड़ा दुखा कोन कोन प्रत्त करना चाहते है आप जित्pur में बड़े हैं बड़े हैं बोक नहीं अभी तक बच्छ भी है तही छोटी शेयोम में भहत दंबीर हो जाता है अपर हेचीवन की बट्लीर को समझ लेता है कहीं बच्छे बच्चे बढ़े हो जाते हाई ,たहí अग है अग्यर प्रक्रम बड़े नहीं होका है तो तो बच्चा किसे कहते हैं को बच्चा को बच्चा होता है चोटा बच्चा बच्चा होता है बच्चा उसे कहते हैं जिसको बच्चा बच्चा के रखा जाएगा बच्चा किसे कहते हैं जिसको बच्चा बच्चा के रखा जाएगा कभी मंभी बच्चाती है कभी पापा बचाते हैं, कभी फीचर्स बचाते हैं, पुरी आधतों से, पुरी सक्दती से, आप एसा मत करो, आप एसा मत करो, यह आपके लिए अच्छा, यह आपके लिए जिसको बचा बचा के रखा जाए, उसे कहते हैं बच्चा, आज मैं आपके पास आया हूं, मुझे मुजे आपसे कोई स्वर्थ दिया है, मुझे आपसे बहुत प्रेम है, मुझे लिडेस से बहुत प्रेम है और मुझे ये पता है कि इस भारत देश का बंश्यर है आप सbn लोगों । पर आप स्ब लोगों के इतनी संभाण आए हैं कि आप मेंसे ही कोई इस अराश्क्रे का प्रदानम्त्री द्रास्टेपति बनेगा, आप मेंसे ही कोई भारत का बहुत बड़ा उध्योग्ति बनेगा, आप मेंसे ही को भारत का बहुत बड़ा डोक्तर, इंजीनियर बनेगा, ये सारी की सारी संभावनाएं आपके अंदर हैं और इस संभावना आपके पीछे एक सुंदर लक्षे, एक सुंदर बोर्टी होना चाहिए ऐसा नहीं कि मुझे डोक्टर बनकर पेसा कमाना ऐसा नहीं कि इजिनर बनकर मुझे बहुत सारा धन कमाना इसके पीछे सुन्दर बोती होना चलिए और जिसका लक्षे सुन्दर होता है वो अपनी सबनता को प्रफ्ट करता है आपको पता है एक दोक्तर जब ऑप्रेशन करने के लिए आता बात में क्या लेकर आता है चाकू लेकर आता है जूरी लेकर आता है और एक ड्याको जो आपके पास कहते हैं तो क्या लेकर आता है चुडी लेकर आता है और दोनों के मोटिव में अंतर देखें काम एक जरसा है और दोनों के मोटिव में अंतर कितना है और एक जान लेने का काम करता है और एक जान बजाने का काम करता है तो दापतों पुलिस से दोड का छुपकर रहता है और डोक्टर पर वो गुवर्मेंट से सन्वानित होता है उसको पर को इसे रित्या राष्टित पुष्णा करते है तो हम जो काम कर रहे हैं उसके पीछे में हमारा मोटीव क्या है हमारा लक्षे क्या है एक बहुत बड़ी और दूसरी बात में आपके कहकर जाता हूं हमारे बुरुदियों ने इसे सदाई आप कही कि लक्षे जो होता है न वो हमेसा उच्छा होता चाहिए लक्षे कैसा होना चाहिए और आस्मान की जितने उच्छा ही होनी चाहिए और जिनका लक्षे आस्मान की जितना उच्छा एक एक समय आपके पास बड़ा कीमती है, पचीस वर्ष जो आपके पूरवाद के हैं, अगर पचीस वर्षों की कीमत आपने कर ली, तो आगे की पीछे तर वर्ष आपके बहुत सुख महीं होंगे, बहुत आनद महीं होंगे। स्वामी जी का नाम किसमें सुनाया है? मुश्ट रिस्व जानतेगा। स्वामी जी की जब देद हो, इक उनके आयूपी प्रविती को बदाएगा। स्वामी जी का नाद जोगा है, एक दुई का आयूपी की लिए जोगा है? 36 years, 36 years. और आज पूरे विश्व में ऐसा कोई नहीं है, जो स्वामी जी जी का नाम को मैं जानता हूँ. तो बहुत कुछ बड़ा करने के लिए ज्यादा उमर की अवश्टता नहीं होती है। बहुत कम उमर में भी हम बहुत बड़े-बड़े काम करशकते हैं। बहुत करने हैं। तो यह अमारे जीवन का लक्षे नहीं है, यह जीवन का टावेट नहीं है हमारा जो समय है वो बहुत उपी होगी है जो इसकी कीमत समझेगा उसका नंबर एक अच्छे जरवर पर जल्दी नंबर आ जाएगा और निकम मेरे लोग जो जादा पढ़ा है जो नहीं करते, कुछ नहीं करते तो उनका नंबर पहले साधी मही आता है मारा आप सोचते है कि यह बात में रिपन हो जाएगा समय पर इसकी साधी करते है जो एक कोई मासी जी भांजात मासी जी कीमत थी साथ सालकी और भांजे कीमत थी 30 साल के दोनों में बड़ा पहलता साथ साथ में लेते हैं तो मोसी जो है तो गर में कोई भी साधी होती ना जो बच्छा जो पढ़ता नहीं है जो मा आप सोचते से जली सी साधी करवा ताकि कुछ काउंट लग जाए तो मोसी उसको जब भी कोई गर में साथी होती ना तो मोसी उसकी एको नहीं मतलती अगला तेरा नमर है जब अच्छा बड़ा हो जब अच्छा बड़ा हो जब अच्छा बड़ा बात में से कहते तेरा तेरा नमर है अगला तेरा नमर है एक दी उसी घर में किसी की डेट हो गई, मर गई तो वह बांजा, मौसी के पास में बेगा था और मौसी से कहले लगा बगदा तेरा नोगा नोगा तो नमबर नामे के लिए आईउ की जरूट नहीं हो थी स्वामी बेगा नंग ने तो 35 साल की उनुर में अपने जीवर के नक्षे को का प्रिया, राधपूरे विश्व मेंसा कोई भी जो स्वामरजी को जानता है। तो अपना आइडिल जो है, वो सुंदर होना चाहिए, अपने जीवर का नक्षे सुंदर होना चाहिए, और अभी का जो आपका समय है, इसकी कदर करो और इसके साथ साथ में आपको हजारों कितावें आपकी बुद्धी को बढ़ाने वाली है। आपको एक सबन व्याप्यारी, सबनी जीनियर, सबन डोक्र बना देगी। पर इससे पहले ज़रुत है कि हम एक अच्छे मानूब बने। और हमारे अच्छे अतना मनौबर हो कि हम सब कुछ से परापत कर सकें, अपर लक्षे को फरापत कर सकें, अपर जीवन पे हमुषा सदाए, खंबीर्ता आए, हमारे जीवन किसी प्रकार पर दहे, दर, भये मेरे, हमारे जीवने पे तो भी डिप्रेशन में आताए, और हम आ पूरे लक्षे को फ़र आप तेखे सकें और इसके लिए आपको एक किताब और पढ़नी को जानता है। सब के घर में हैं। पढ़ी ही आपने कभी बोले हमारे लिए बड़ी वकुतादी नादी के लिए हैं। तो आपको एक बात बता दो। इस दुनिया में सबसे ज्यादा ताकत अबर पावर फुल को किताब है। तो बोल यह है। आप पड़े लिए हो गूगल करना। इस दुनिया के सभी कंपिस में 128 बेसों में बड़ी बड़ी इनिवर्शिणी में प्रांसीज, कनाड़ा, अमेरिका, इतालियम, चाइनीज, हर एक भासा में आपको एक किताब मिलेगी जिसका नाम है भकवत किताब। और ऐसे कोई बिनेशी कर्फिरी जिसमें इस किताब को मैं बड़ाया जाए। इस को कोही रिलेजन्स से मत chauffणना, कोई धर्म करके दूड़ना। इस दुनिया की सबसे बड़ी मनोची कघसर किताब है। और सारी की सारी स्पीच कहां से लिकल कर आते हैं, बड़ा है। उने सब का तो रह से जो सार है वो इसमें बढ़ा हुआ है और एक बात को आपको बपा दो यह जो भगवत कीता है इसके अंदर जो पृष्ण में संदेश दिया है अर्जुन के लिए वो कि अर्जुन के लिए भी है वो हमारे सब के लिए है एक इस किताब को जो आदमी समझ जिसके जिवन में किसी भी आयाम को प्रक्त कर सकता है वो अपने जीवन में पर अटक नहीं सकता एक बड़ी मनोचिकी सक्की काव है जिसमें स्रीक्रिष्ट क्यावत है कि आपको बता है अपको जिंदगी पे कौन हाज आता है कोन आदमी आता है स्रीक्रिष्ट की कहते है संसे आतमा दीनेश्टरी जिसके जीवन में संसे बना रहता है अपने कारिये को लेकर वो आदनी जीवन में हार दाता है तो गीता और संसे को घगती है और घिता कहते है गेता कि अपने कारिय के पर्दि अपनी पढ़ाई के पर्दि हमेशा सवधावाद रहता अपने राश्ट के पर्दि जो समझ भी तरहता है ऐसा व्यक्ति लाखों में एग होता है रहों अपने जीमत के चल्म नक्षी को प्राप्त कर देता है अब हजारों किताबें पढ़ते हैं और ज्यादा समय में आपका नहीं होगा, मुझे एक दूज़ें और भी जाता है तर मैं आपसे ये देवेट में करूगा आप अपने जीवन में, अपने किताबों में, उपने सिर्वश में, अपने बैद में एक किताब को और समृत कीजिए उनसी अपने सिर्वश भाक्रत्टीता, जिसमें आपको जज्यान योग, भक्त योग और कर्व योग की बाते कहीं जाती हैं, दो चीजीं होती हैं, एक कर्म होता और ये बातने होता है, कर्म मेंक कर्म होता है, कर्म नहीं प Two- aşk कर्म भी कर्म भीम अग्म करनें पोह हों इसे हूं आपको करमड करना हैं मेंनद कर दीन요 दूसरा आपके अंता मन में फुजित घ्यान होना चाहिए। अपने करतरदे डाश्ट के पति अपने ग्रू जुनों के पति अपने माताफ़ा के पति अे हमारा क्या करतर डेवनता है वह ज्यान आपको होना चाहिए। को अपने हर लक्षे को फ्राक्ट कर लेता है और इन पीमों ऐसे एक जी भी कमी रहती है तो कहीं न करी आदगी हाल दाता है और फेर हो जाता है आपने इसकुल का अंबरक करके इसकुल की पढ़ाई को पूरा करके जो समय आपके पास बचे घेसल और मोवाईल से दूर रहे कर 25 साल इमानदारी से अपना जीवन जीओ इन 25 साल अपने इमानदारी से जीवन को जीओ आगे की पिछित साल आपके एक अदम सुखी और आनत मे आपके जो अच्छी उमेट आप करना चाहिए वो आपको बिलेगा लोग आपको स्यूट करेंगे अगर आपको ने 25 साल की खदर कर ली इस भगवत गीता के एक, दो, तीन पेज को आप रोज बढ़ेंगे और समझेना की कोशिस करेंगे किसमें क्या दिखा हुआ है और आप और गित्त की कीमत कुछ नहीं होती है, गित्त वह अन्मोड होता है, और मैं आपको जो दे रहा हूँ, वो दुनियां का सबसे सुद्र गित्त है, तो आप सतेव इसको अपने पास में लखेंगे, और कोई दिले जिल से मन चोड़ना है इसको ये क्यान की किता जो मेरे पुर किता, दो कुछ जो सबसे जदा सालख की किताँ है, आप इसको पास में रज़िगा, जिस से आप सबसे ज़्यंतर हैं, मैं आपने याBen miy पर्चों से प्रेमए है, तो आप भी जिससे प्रेम करते हैं, तो उसको क्या करेंगे, वक्मत में रिका। और इसकी अच्छी बातें आप समझ करके, अपने मित्रों के बीच में इसका पज़ा हैं, आपने बातें एक बुस्निक साफ में सेर कर सकतें तो आप अगर अपने जीष्य, अपने आप से प्रेव करते हैं, जीष्य दो सुंदर बनाना चाहते हैं, तो आप अपने सरेवस में पनी किताब भी सोर किये तो भवन पीता को आप रोज पढ़िए, ये किताब आपके जीष्य को बदलने माले कीता है, तो मैं आज आपको ही गिंट में लेकर जाऊंगा, निश्चित आप इसको पास में रखेंगे, और अभी एक सार तो मेरा स्चुडिल पूरा बीजी है, दो अजार पैस में मैं कोशिस करूगा कि आपके पास एक बार फिर आऊंगा, और एक सार बार जर में आऊंगा तो आपक आपका, प्रॉमिस, नो से मोले ग्रादुकर के बता, ये हिंदी में भी है, सलस्रिक में भी है, बोर करोके पर इंगेस में भी है, हर भासा में जिस भासा में आपको पढ़ना हो सब कही बच्चे आपर नहीं करते हैं, एक एक टीचर में पूच्छा अपने बच्चों से, कि जो सबसे आप सी है, मैं उसको अति-पड़ा इनाम दूही, जो सबसे आथ इनाम दोगी, आप पर करोको सी है, हो किसी इतना आप उपल किया, किसी इतना उभाद दिया एक कोई मेरे सबाद्यान्ह्यर से महो ड़़भे दिए-पोई तो टीचर ने का तुझे इनाम नहीं चाहिए, तो ले टीचर इनाम तो चाहिए और आप उपर कोल करें, तो टीचर ने देखा कि यह सबसे ज़्यादा आदसी है, पैसी कोई इनाम है, तो यह बहुत सुपर्दीन कि मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, आप में प्रॉमिस भी किया है कि आप इसको बढ़ेंगे, दूसरों को भी पढ़ाएंगे, और यह आपके जीवन को मिलिन उनकुल बदद देगी, तो आप अपने पास में डखना, और दूसरों को भी इसके लिए परिद करना, आप जिससे प्रेम करते हैं, उसको लिए लिए बदान करना, और है, हर इसकोल का टीतर यह चाहता है, कि हमारे त्वारा पड़े हुए बच्चे सपन हो, तो आगे जाकर बहुत बड़े इंसान बने, बहुत अच्छे इंसान बने, तो आप इनके मनुद्द को पुड़ा करेंगे, अपने जीवन के प्रति हभी होकर, आपका साथी, आपका मित्र क्या कर रहा है, इसके ऊपरबत जाएं, किसी सिर्स पर दानूट करें, आप के उनठे आपके उपर फोकस करें, और आपको कुछ बनना है, आपको वालन के दिवें कुछ करना है, आपको पने माता फेला के बिशबी कुछ करना है, इसलिए आपके अपना तारगे मिन करें जो आपकी जीवन को भोड ही जातना सुंदर बदा सकती है तो इसी के साथ में अपनी बाइब को पुरा करता हूं एक एक गिफ्ट देगे जा रहा हूं आप इसको हमेस आपके पास पर देंगेंगे और अजया में जाए अजया है फідकते जापIST अचाना को भीत करताहिं हां якा रहा हूं एक्से बदाखेश में एक बाइब क्षशों में झाल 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 झाल